आपकी स्किन आपकी पहचान होती है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होती है आपके हॉर्मोन्स की वजह से, और हॉर्मोन्स अफेक्टेड होते हैं आप जो भी खाते पीते हैं, यानी it it is affected by your food. आज की इस video में हम देखेंगे कि क्या चीज़ों से Acne या pimples फॉर्म होते हैं और एग्जैक्टली कौन से फूड एक्ट करते हैं आपके Acne ट्रिगर करने में, और एंड में मैं आपको ऐसे टिप्स दूंगी जो आपके Acne या pimples को ठीक करने में आपकी हेल्प करेंगे। So do watch my video till the end. अस्सलामुअलैकुम, hello everyone, this is Dr.Tahera and you are welcome to my channel. Acne जब भी हम चाइल्डहुड से एडोलेसेंट स्टेज में आते हैं तब Acne या पिंपल किसी ना किसी को तो आती है हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से। किसी किसी में ये प्रॉब्लम जभी का जभी ख़त्म हो जाती है कुछ दिनों में, किसी किसी में ये एवर लास्टिंग प्रॉब्लम हो जाती है, यानी हमेशा रहती है। तो आखिर होता क्या है ये आज हम देखेंगे कि what causes Acne. हमारी स्किन में बहुत छोटे छोटे हेयर होते हैं जिसे हेयर फॉलिकल्स कहा जाता है, जहाँ पे हेयर फॉलिकल्स में ऑयल का प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो जाता है और वहीं पर जहाँ पर ज़्यादा ऑयल का प्रोडक्शन होगा वहाँ पर बैक्टीरिया आपके ज़्यादा अटैक करेंगे। तभी क्या होता है, आपके जो सराउंडिंग स्किन लेयर होते हैं वो बढ़ने लगती हैं, जिसकी वजह से पिंपल फॉर्म करता है। इसमें पिंपल फॉर्म करने में आपके जो मेल हार्मोन्स होते हैं एंड्रोजन, वो काफ़ी हद तक मदद करते हैं पिंपल बनाने में। और दूसरा फैक्टर है आपका खाना। पर्टिकुलरली दो ऐसे खाने हैं, दो ऐसी ग़िज़ा है जो आपके Acne या पिंपल को ट्रिगर करने में बहुत ही कंट्रोवर्शियल रही है। ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो Chocolate है और एक मिल्क है। ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है इसके ऊपर कि कुछ स्टडीज़ बताते हैं कि ये चीज़ें Acne को ट्रिगर नहीं करती, कुछ स्टडीज़ बताते हैं कि Acne के मेन कल्प्रिट ये दो चीज़ें हैं। तो आज हम देखेंगे कि एग्जैक्टली कौन सी स्टडी क्या कहती है और कंक्लूजन क्या है। अब बात करते हैं Chocolate की। काफ़ी टीनेजर्स कंप्लेन करते हैं कि जब भी हम Chocolate खाते हैं तो विद इन 24 आवर्स टू 48 our हमें Acne आ जाती है, यानी कि हमें Acne या पिंपल ट्रिगर हो जाती है। लेकिन जब भी हम google में सर्च करते हैं, पहला डालते हैं कि वेरी वेल हेल्थ, जिसमें बताया जाता है कि it is not evident that acne is related to your chocolate eating habit. और ये भी बात प्रूव करते हैं कि आप चाहे दूसरे भी चीज़ें ले लें, जैसे जंक भी खा लें तो आपको Acne ट्रिगर नहीं होती। अब आप वेब एमडी में देखेंगे, क्यू एन ए जो क्वेश्चन आंसर्स होता है उसमें भी अगर आप पूछेंगे वहाँ पर भी आपको दिखेगा कि it is a false statement, यानी Acne आपको नहीं होती Chocolate खाने की वजह से। तो ये जो दो भी चीज़ें हैं, वेब एमडी हो या ये जो वेबसाइट मैंने आपको बताई है, ये इस बिना पे बात करते हैं कि एक स्टडी हुई थी जो कि बहुत ही पॉपुलर स्टडी है, जो कि डॉक्टर एल्बर्ट क्लीगमैन ने पब्लिश किया था जामा में 1969 में। तब एल्बर्ट क्लीगमैन ने ये बताया था कि दो ग्रुप्स लिए थे उन्होंने, एक एक को Chocolate दिया और एक को Chocolate जैसी चीज़ दी। उन्होंने बताया था कि Chocolate जैसी चीज़ दी लेकिन Chocolate नहीं। तो कंपेयर किया तो देखा गया है कि दोनों में कुछ भी डिफरेंस नहीं था, Acne बराबर आई दोनों में। तो ये कंक्लूजन दिया गया कि Chocolate खाने से आपको Acne पे इफेक्ट नहीं होता। लेकिन जब इसके स्टडी में हमने डीपली जाकर देखा तो ये पता चला कि जो एल्बर्ट क्लीगमैन है वो एक को फाउंडर थे रेटिना क्रीम के या रेटिना प्रोडक्ट के जो स्किन केयर के लिए लॉन्च हुई थी। को ऐसा लगा कि अगर आ, ये एक सिंपल डाइट की वजह से अगर आपकी Acne ठीक हो जाती हैं तो मेरा प्रोडक्ट यानी रेटिना कौन लेगा। तब जाकर ये सारे कंट्रोवर्शियल स्टडीज़ का खुलासा हुआ। और एक स्टडी हुई थी 2016 में जहाँ पे twenty five grams of chocolate दिया गया उन यंग मेंस में जिसको Acne का प्रॉब्लम होता था। चार हफ्तों तक उन्हें लगातार ये लेने को कहा गया। तब देखा गया कि एक से दो हफ्ते में उन्हें Acne ट्रिगर हो गई। और एक स्टडी हुई थी 2018 में जहाँ पे मेन एंड वीमेन दोनों को 10 ग्राम्स ऑफ डार्क chocolate दिया गया, तो उन लोगों में भी ऑयल का प्रोडक्शन बढ़ गया और Acne ट्रिगर हो गई। तो ये चीज़ कंक्लूड करती है कि आप chocolate लेने से आपको Acne आती है। लेकिन कुछ लोगों ने सवाल उठाया कि क्या chocolate ट्रिगर करता है या शुगर, तो इस पर भी एक स्टडी हुई थी। थोड़े लोगों को प्लेन chocolate दिया गया जो कि जिसमें शुगर नहीं था, और थोड़े लोगों को एक जेली दिया गया जिसमें कंप्लीट शुगर था। तो जिस लोगों ने ये chocolate लिया जो प्लेन chocolate था, उन लोगों में Acne बहुत ज़्यादा थी compare to this jelly one, या फिर इन लोगों में Acne नहीं थी या फिर कम थी जो जेली लेते थे। तो the bottom line of this thing is, the fact is कि chocolate से आपको Acne ट्रिगर होती है और chocolate की वजह से आपके Acne वर्स्ट होती है। अब है दूसरा Dairy Products यानी मिल्क। क्या मिल्क से आपको Acne ट्रिगर होती है? क्या मिल्क की वजह से Acne या pimples आपके स्किन पे आ जाती है? 2005 में हार्वर्ड की स्टडी हुई थी जहां पे 47,000 नर्सेस को स्टडी में लिया गया और उन लोगों से पूछा गया कि आप जब टीनेजर पीरियड में थे तब क्या आप दूध लेते थे। तब उन लोगों ने बताया कि वो जो भी दूध लेते थे, स्किम मिल्क हो या होल मिल्क, उनमें Acne ट्रिगर होती रही। Skim milk versus whole milk को अगर देखेंगे तो स्किम मिल्क लेने पर भी आपको Acne बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि the main culprit in milk is the hormones. Hormones की वजह से Acne ट्रिगर होती। और एक स्टडी हुई थी जहां पे इक्वल पोर्शन में बॉयज़ एंड गर्ल्स को दिन में एक से दो मरतबा दूध दिया गया और उन लोगों में नोटिस किया गया कि 20% Acne का बढ़ना और 20% Acne इंक्रीज हो गई इन लोगों में। तो मेन रीज़न एक्चुअल क्या है जो मिल्क को कल्प्रिट बनाते हैं Acne फॉर्मेशन में? तो फर्स्ट रीज़न इज मिल्क में आपको ऐसे हार्मोन्स होते हैं ईस्ट्राडायोल, फाइव अल्फा प्रेग्नानी डायोन और फाइव अल्फा एंड्रोस्टीनाडायोन। ये तीन हार्मोन्स ऐसे हैं जो आपके हेयर फॉलिकल्स में, स्किन में हेयर फॉलिकल्स में जाकर DHT में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी डाईहाइड्रोक्सी टेस्टोस्टेरोन जो कि मेन कल्प्रिट होता है आपके Acne फॉर्मेशन में, जो ऑयल प्रोडक्शन होता है उसको बढ़ा देता है और Acne को प्रोड्यूस करता है। And second is milk boost IGF factors, यानी insulin like growth factor milk में प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ऑयल का प्रोडक्शन डबल ट्रिपल फोल्ड बढ़ जाता है और Acne को लीड करता है। यही नहीं, मिल्क में जो प्रोटीन्स होते हैं, एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल्स एंड फैट होते हैं, वो भी एक कॉन्ट्रीब्यूटरी फैक्टर है Acne और pimples को लाने में। तो ये बात रह गई Chocolate and milk. लेकिन जब हम अपना होल प्लेट देखते हैं कि हम दिन भर में क्या खाते हैं, हमारी लाइफस्टाइल कैसी है, तो उसमें बहुत सारे कल्प्रिट्स देखे गए। जैसे कि हम जंक फूड खाते हैं, हमारा लाइफस्टाइल सही नहीं है और ऑयली फूड्स का कंजप्शन ज़्यादा है, हम बहुत ज़्यादा चिकने चीज़ें खाते हैं और हमारी लाइफस्टाइल बहुत ही सीडेंटरी हो चुकी है। ये सारे फैक्टर्स कंट्रीब्यूटिंग है, लेकिन ये तो particularly the milk and chocolate, ये इसकी वजह से Acne बहुत ज़्यादा ट्रिगर होती है और इतना कमर्शियलाइजेशन है इन दो चीज़ों के ऊपर और इतनी पावरफुल इंडस्ट्री है chocolate and मिल्क की, तो ये सप्रेस करती है ये बात को कि इसकी वजह से आपको Acne ट्रिगर होती है। अब हम ट्रेडिशनल डाइट को देखेंगे। हमारी ट्रेडिशनल हमारी जो डाइट थी वो बहुत ही अच्छी हुआ करती थी। अब ट्रेडिशनल डाइट जो पापुआ में, traditional diet islanders of Papua में अगर देखेंगे तो उन लोगों की डाइट इतनी क्लीन थी, whole food plant based whole food plant based diet थी और कभी कभी वो लोग एनिमल फूड भी लेते थे, लेकिन उनमें इतने बीमारियां नहीं है और उनकी स्किन क्लियर है। तो ऐसी ही डाइट हमें लेनी है ताकि हमारी स्किन क्लियर हो सके और हम ये Acne एंड pimples से दूर रह सके। अब मैं आपको वो टिप्स बताऊंगी जो आपके Acne एंड pimples को हील करने में हेल्प करेंगे। जब भी आपको ये प्रॉब्लम हो, आप बहुत ही डिप्रेशन और तनाव में आ जाते हैं क्योंकि ये चीज़ ही ऐसी होती है कि आप इमोशनली डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप एक ऐसा पार्टनर बनाइए, एक ऐसा फ्रेंड बनाइए जो सेम प्रॉब्लम से मुब्तला है। जैसे कि आपके फ्रेंड है, सिस्टर है, ब्रदर है, जो भी है, आप उनको ले लीजिए एंड एक ऐसी हेल्दी डाइट फॉलो करिए दोनों साथ मिलकर, ताकि एक दूसरे को मोटिवेट हो और एक दूसरे के लिए आप एक एक्साइटिंग एंड एडवेंचरस जर्नी हो, ताकि आप अपना Acne रिवर्सल कर सकें। दूसरा ये है कि आपको कंसिस्टेंसी रखनी होगी, हमेशा डाइट फॉलो करना है, गुड डाइट, कंसिस्टेंट जितना रहेंगे उतना ज़्यादा आपको रिजल्ट अच्छा आएगा। You have to be patient, आपको थकना नहीं है क्योंकि स्किन जो हमारी होती है वो बहुत ही फारदेस्ट ऑर्गन है, यानी हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा दूर होती है, तो हीलिंग होने में काफ़ी टाइम लगता है आपका, तो आपको पेशेंस रहना होगा। एंड थर्ड टिप ये देना चाहूँगी कि अगर आपको ये सारी चीज़ें एलिमिनेट करने के बावजूद भी, यानी पर्टिकुलरली जो मिल्क एंड Chocolate है वो एलिमिनेट करने के बाद भी अगर आपको रिजल्ट नहीं आ रहा, तो आप दूसरी चीज़ों पे ध्यान दीजिए कि क्या चीज़ से आपका Acne ट्रिगर होता है। जैसे कि कोई हार्मोनल इम्बैलेंस की प्रॉब्लम है आपकी बॉडी में, जैसे कि पीसीओएस का प्रॉब्लम है, थायराइड का प्रॉब्लम है या कोई भी हार्मोनल इम्बैलेंस का इशू है, तो आप उसको करेक्ट करिए ताकि आपका ये Acne का प्रॉब्लम सॉल्व हो। और अपने दूसरे प्रॉब्लम्स को भी चेक करिए, जैसे कि क्या आपको शुगर की वजह से Acne ट्रिगर होती है, क्या ग्लूटेन लेने की वजह से आपको Acne ट्रिगर होती है, क्या कुछ कॉस्मेटिक्स यूज़ करने की वजह से, क्या कुछ डस्ट एलर्जी की वजह से Acne होती है। ये सारे चीज़ों को रूल आउट करना है। कुछ लोगों को इंटरनली कुछ प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर्स बहुत ही कंट्रीब्यूट करते हैं Acne में। जैसे कि कुछ शैम्पूज़ हैं, कोई कॉस्मेटिक चीज़ें हैं आप लगाते हैं तो आपको Acne ट्रिगर हो जाती है, तो आप ये चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें and you have to be patient. I hope ये video आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल होगा। ऐसे ही वीडियोस मैं लेकर आती रहूँगी और Acne पे, pimples पे बोलते रहूँगी कि क्या चीज़ करनी है और क्या चीज़ आपको नहीं करनी है। तो stay tuned with us, do subscribe to our channel and share it with others. Thanks for watching this video. Thank you.